जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, आप इस नेशनल पार्क के बारे में अच्छे से जानते होंगे। उत्तराखंड के अंदर आपको ये नेशनल पार्क देखने को मिल जाएगा एंड अपने आप में बहुत ही खूबसूरत है। इस वजह से बहुत सारे टूरिस्ट भी यहाँ पे जाते हैं। अब पिछले कुछ सालों में क्या हुआ ना, हमारे कुछ जो मिनिस्टर्स हैं, हमारे कुछ जो ऑफिशियल्स हैं, इनके द्वारा यहाँ पर इस टूरिज्म को नाम दिया गया इको टूरिज्म। एंड इस इको टूरिज्म के अंदर इन्होंने क्या किया ना, हजारों ही ट्रीज यहाँ पे गिरा दिए। अब देखो, नाम इन्होंने इको टूरिज्म दे दिया, पर कहीं ना कहीं इनका फोकस था अपने ग्रीड के ऊपर। और सुप्रीम कोर्ट का ऐसा कहना है कि यहाँ पर मिनिस्टर्स और ऑफिशियल्स, इन लोगों ने मिलकर अपने ग्रीड को पूरा करने के लिए हजारों ही, मतलब टोटल अगर आप नोटिस करो 6000 ट्रीज यहाँ पे गिराए गए हैं। एंड इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे सीबीआई प्रोब भी यहाँ पे बात करी है, ताकि ये देखा जा पाए कि एक्चुअल में जो भी आपके मिनिस्टर्स यहाँ पे इन्वॉल्व हैं उनका क्या रोल था इसके अंदर। गेटिंग द पॉइंट. तो एनवायरनमेंट को कंजर्व करना हमारी एक प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एंड जो टाइगर्स होते हैं वो एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर होते हैं इकोसिस्टम की हेल्थ के बारे में। पर यहाँ पर क्या हुआ है, इकोसिस्टम को इग्नोर करते हुए आपके इन इकोनॉमी के ऊपर इतना ज़्यादा फोकस कर दिया कि उससे आपके एनवायरनमेंट का ध्यान ही नहीं रखा गया। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर जजमेंट दिया है। छोटे से इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए दोस्तों, हमारा जो विश्वास दिवस है वो चल रहा है, उसका ऑफर्स और हमारे जितने भी कोर्सेज हैं वो पूरे अफोर्डेबिलिटी एंड कहीं ना कहीं हमारा जो क्वालिटी कंटेंट है इनमें डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। तो जितने भी हमारे कोर्सेज हैं, जैसे Sankalp 4.0 हो गया, Prahar 2.0, Titan 2.0, ये बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसके माध्यम से आप आने वाले अपने यूपीएससी एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से कॉम्प्रिहेंसिव मैनर के अंदर कर सकते हो। इसके साथ ही जो कैंडिडेट्स 2026 की तैयारी कर रहे हैं तो वो हमारा प्रारंभ कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी आप देखोगे कि बहुत ही कम प्राइसेस के ऊपर आपको कोर्सेज मिल जाएंगे, जहां पर आप सेमेस्टर वाइज तरीके के अंदर तैयारी अपनी और भी बढ़िया कर पाओगे। ध्यान रखिएगा कि ये जो ऑफर्स हैं 10 मार्च तक अवेलेबल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने इन सभी कोर्सेज के लिंक्स डाल दिए हैं, तो वहां पर जाके आप इनको आ, कर सकते हो, इनके अंदर एनरोल कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। दोस्तों, डेट है आज की 7 मार्च 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन के अंदर। पहले टॉपिक से स्टार्ट करते हैं, that is desert sand dune या डेजर्ट स्टार ड्यून, सैंड नहीं स्टार ड्यून। पहले मैं आपको मीनिंग समझाता हूँ। देखो, यहाँ पर आप लोग ना डेजर्ट वगैरह या तो गए होंगे या फिर आपने कहीं ना कहीं देखा होगा डेजर्ट को। इस तरह से आपको डेजर्ट देखने को मिलते हैं, बिल्कुल सही बात है। इस तरह से ना आप नोटिस करते हो कि यार ये ना डेजर्ट के अंदर जो रेत होती है वो उड़ती रहती है एक जगह से दूसरी जगह, ऐसे ये चीज़ें होती रहती हैं। तो उस वजह से ना इस तरह से आपके ड्यून्स फॉर्मेशन होती रहती है अलग अलग तरह से। ये सारी चीज़ें आप जानते होंगे, क्योंकि देखो कि हो क्या रहा है ना कि इस रेत के उड़ने की वजह से कुछ जगह पे ज़्यादा हाइट होगी, कुछ जगह पे कम हाइट होगी, कुछ जगह पे शेप अलग होगी, इस तरह से हाइट ऊपर नीचे होती रहती है। उस वजह से ना आपके पास अलग अलग तरह के ड्यून्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कई बार ड्यून्स कुछ ऐसे देखने को मिलते हैं, इनको बोलते हैं हम लीनियर ड्यून्स। कुछ तरह से कई बार ड्यून्स हमारे इस शेप के हो जाते हैं, इनको हम बारकन ड्यून्स बोलते हैं। ट्रांसवर्स ड्यून्स हो सकते हैं ऐसे ऊपर नीचे वाली साइड, पैराबोला की शेप में हो सकते हैं, इनको हम पैराबोलिक ड्यून्स बोलते हैं। बाकी जो आपके बारकन ड्यून्स होते हैं वो कई बार ट्रांसवर्स ड्यून्स भी बन जाते हैं। उसी तरह से एक हो सकते हैं आपके स्टार ड्यून्स। स्टार ड्यून्स कैसे बन रहे हैं, ये देखो यहाँ पे पिक्चर में, ये देखो इस तरह से एक आपका एक स्टार सा बन गया। समझ पा रहे हो ये कैसे बनेगा? आप एक बात सोचो कि ऐसा ड्यून की फॉर्मेशन इस शेप की कैसे बनेगी? वो बनेगी आपकी विंड की डायरेक्शन के हिसाब से। हो सकता है ना कुछ विंड इधर से आ रही हो, कुछ इधर से आएगी, कुछ इधर से आएगी, अलग अलग डायरेक्शन से विंड आ रही है एंड धीरे धीरे करते करते वो एक स्टार ड्यून की शेप ले रहा है। गेटिंग द पॉइंट? ठीक है सर, पर हमें बता क्यों रहे हो आप ये स्टार ड्यून के बारे में? देखो एक्चुअल में ऐसा है ना, यहाँ पर अगर हम एक स्टार ड्यून को स्टडी कर लेते हैं, उससे हमें पता लगेगा कि भाई ये ड्यून आखिर कब बना था, किस तरह, किस एज में बना था, कितनी एनर्जी है, विंड पैटर्न के अंदर समय समय के ऊपर कैसे बदलाव आया है एंड कैसे कैसे क्लाइमेट के अंदर चेंजेस आए हैं, ये सारी चीजें हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं। एक्चुअल में मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर ना हमें एक लाला लालिया स्टार ड्यून देखने को मिला है। ये कहाँ पर है? ये आपको मोरक्को के अंदर देखने को मिल जाएगा। ये ईस्टर्न मोरक्को वाले रीजन की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। इस ईस्टर्न मोरक्को वाले रीजन के अंदर ये लाला लालिया जो स्टार ड्यून आपको देखने को मिल रहा है, ये इस शेप के अंदर बना है जो कि सहारा डेजर्ट के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। अब पता ये लगा है कि ये वाला जो स्टार ड्यून है, लाला लालिया स्टार ड्यून, ये आज से लगभग 900 साल पहले बनना स्टार्ट हुआ था। तो एक्चुअली हमने इसको फिर स्टडी किया तो इसको पता लगा कि इसकी जो हाइट है लगभग 100 मीटर की हाइट है, लगभग 700 मीटर ये वाइड है। उसके हिसाब से ना हमने इसको फिर स्टडी किया एंड अकॉर्डिंगली जो सारे अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है ना, वो हमें यहाँ पे पता लगी कि आखिर क्या विंड पैटर्न है, क्या क्लाइमेट है, कितनी एनर्जी है। तो एज को डिटरमिन किया गया, यहाँ पे देखा गया, क्योंकि एक्चुअली आप नोटिस करो जब भी एक ड्यून बन रहा है तो इसके नीचे भी तो कुछ रेत होगी, वो रेत तो कई कई सालों से मतलब एक्सपोज नहीं हुई है लाइट के, क्योंकि ऊपर ऊपर वो जब बनता जा रहा है तो उसके ऊपर लाइट नहीं आई। तो वहां पर हमने ना एज डिटर्मिनेशन मेथड को यूज किया, जिसको बोलते हैं हम ल्यूमिनेसेंस डेटिंग टेक्निक। कितनी लाइट उसके ऊपर पड़ रही है उसके हिसाब से हमने उसकी एज डिटरमिन कर रही एंड अकॉर्डिंगली हमें इस तरह से पता लग जाता है इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग। ठीक है, तो कुछ ये लोकेशंस आप अर्क चबी की ये लोकेशन आप, ये सैंड सी है, इसकी आप लोकेशन ध्यान में रखिएगा, सहारा डेजर्ट के विदिन आपको ये देखने को मिल जाएगा। और ये जो सारे हमें इस तरह के स्टार ड्यून्स है ना, सिर्फ यहाँ ही नहीं, आपको मतलब सहारा डेजर्ट इन मोरक्को के अलावा आपका आपका बदाइन जरा डेजर्ट है चाइना के अंदर, नमीब डेजर्ट बहुत फेमस है नमीबिया के अंदर, और भी आपका रुब अल खली सऊदी अरेबिया के अंदर देखने को मिल जाएगा। बाकी नॉर्थ अमेरिका, इन सब जगह के ऊपर भी आपको इस तरह से आपको स्टार ड्यून्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ पॉइंटर्स है जो आपको जानने चाहिए। स्टार ड्यून्स को हम पिरामिड ड्यून्स के नाम से भी जानते हैं। ये आपके Africa, Asia, North America, even Mars के ऊपर भी इस तरह से हमें एग्जिस्ट करते हुए देखने को मिल जाते हैं।
राइट। अर्थ डेजर्ट के जो ऊपर जितने भी ड्यून्स मिलते हैं उनका 10% जो है वो आपके स्टार ड्यून्स उनका ऑक्यूपाई करते हैं। एंड इस तरह से अगर आप नोटिस करोगे कि काफ़ी ये टॉल होते हैं एंड काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं। कॉम्प्लेक्स इसीलिए क्योंकि अलग-अलग डायरेक्शन से जब विंड्स आएंगी तभी जाके इसके अंदर ये फॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है। तो I hope ये डेजर्ट स्टार ड्यून के बारे में आपको अच्छे से पॉइंट्स समझ आ गए होंगे। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, दैट इज मीथेन सैट के बारे में थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये मुद्दा क्या है, what is actually methane sat. देखो आप लोग ना मीथेन के बारे में तो जानते ही होंगे, ठीक है, मीथेन गैस जो होती है, बिल्कुल सर मीथेन गैस के बारे में हमें अच्छे से जानकारी है। अब देखो मीथेन गैस का होना या मीथेन एमिशंस का होना, ये आप जानते हो कि एनवायरनमेंट के ऊपर कई बार नेगेटिव इंपैक्ट डालता है, बिल्कुल ठीक बात है। तो हमारे पास ना हमने एक सैटेलाइट को लॉन्च किया है, कहाँ से, आपके जो स्पेस एक्स फाल्कन 9 आपका रॉकेट है फ्रॉम कैलिफोर्निया। ये सैटेलाइट के माध्यम से हम मीथेन एमिशंस को ट्रैक करेंगे कि भाई ग्लोबल लेवल के ऊपर कितना हमारा मीथेन का एमिशन हो रहा है, उनको ट्रैक करने के अंदर, उनको मेजर करने के अंदर हमें ये चीज़ हेल्प करेगी कि कितना कितना यहाँ पे हो रहा है, कौन उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, कहाँ से है, किस तरह से समय समय के साथ कैसे उसमें बदलाव आया है। ध्यान रखिएगा यहाँ पर इसको प्रमोटिंग एंटिटी है ईडीएफ एनवायरमेंटल डिफेंस फंड, जो कि यूएस बेस्ड एक नॉन प्रॉफिट फंड है। Plus at the same time यहाँ पर ना बहुत सारे आपके अलग-अलग पार्टनर्स हैं, ये तीन तो यहाँ पे नाम दिए हैं, इसके अलावा भी और हैं, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी हो गया, न्यूजीलैंड स्पेस एजेंसी हो गया, ये सब यहाँ पे इसके डेवलपिंग पार्टनर्स हैं। इसमें ना दरअसल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी यूज़ किया गया है, तो गूगल का वहाँ पे मेजर रोल आ जाता है एआई के कॉन्टेक्स्ट के अंदर। तो इसके माध्यम से आप नोटिस कर पाओगे इस सैटेलाइट के अंदर आपको बहुत बड़े हाई रेजोल्यूशन सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे, जिसके माध्यम से इंपॉर्टेंट डेटा गैप्स आप फिल कर पाओगे, डिटेक्ट करना आपको आसान हो पाएगा, ठीक है ना। इवन अगर बिल्कुल कुछ छोटे मोटे चेंजेस भी आते हैं तो भी यहाँ पे इसको वो डिटेक्ट कर लेगा। बाकी साथ ही साथ ना कुछ ऐसे बहुत बड़े बड़े मीटर्स होते हैं जिनको हम सुपर एमीटर्स के नाम से भी जानते हैं। तो एक्चुअल में पॉइंट क्या है कि यहाँ पर मीथेन सेट में एक ब्रॉड कैमरा पर्सपेक्टिव है जिसके माध्यम से 200 किलोमीटर बाय 200 किलोमीटर का एरिया यहाँ पे हम कवर कर पा रहे हैं। तो सुपर मीटर्स को भी हम अच्छे से मैनेज कर पाएंगे, उनको देख पाएंगे, उनका डेटा बड़े आराम से निकल जाएगा। और ऐसा बताया जा रहा है कि लगभग दिन में ना 15 बार ये धरती को ऑर्बिट करेगा, ताकि अलग-अलग एरियाज, चाहे आपका किसी भी सेक्टर हो गया, चाहे आपका ऑयल सेक्टर हो गया, गैस सेक्टर हो गया, इनके ऊपर मेजर फोकस होगा। पर आने वाले समय के अंदर आपकी फार्मिंग से हो गया, आपका लैंड फिल्स, आपका कोल माइंस, यहाँ से कितना कितना इम्पैक्ट आपकी मीथेन के ऊपर आ रहा है, ये सारी बातें हमें पता लगती रहेंगी। अगर मैं बात करता हूँ देखो मीथेन की, तो मीथेन को आप जानते हो एक कलरलेस गैस होता है, ठीक है ना, और इसका कोई स्मेल भी नहीं होता, तो बेसिकली एक ऑर्डरलेस गैस है। अगर हम बात करते हैं एमिशंस की, तो आप जानते हो नेचर के अंदर ये अकर करता है as a component of natural gas and it is the second largest contributor to climate change. तो पहला लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर कौन है वो आप जानते हो sir, carbon dioxide. Second number के ऊपर आपको मीथेन देखने को मिल जाएगा। अब पॉइंट आपको ये जानना चाहिए कि ना कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बहुत लंबे टाइम तक आपके एनवायरनमेंट में रहता है, पर अगर मैं बात करूं मीथेन की तो सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड की नहीं, जो मैं मीथेन की बात कर, कर रहा था, ठीक है, वो लास्ट लाइन गलती से निकल गई है। जो मीथेन की मैं बात कर रहा हूँ, मीथेन लगभग आपका 12 साल के लिए आपके अर्थ के ऊपर रहता है, ठीक है ना, एटमॉस्फेयर के अंदर रहता है। पर इसका जो कार्बन आपका मीथेन का ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है ना, वो कार्बन डाइऑक्साइड से काफी काफी ज्यादा आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। एंड साथ ही साथ अगर हम बात करें तो आप नोटिस कर पाओगे मीथेन का 80 टाइम्स वार्मिंग आपका पावर ज्यादा है, ठीक है ना। ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखनी चाहिए। एंड कहीं ना कहीं 16% वार्मिंग इफेक्ट को ये कॉज करता है, ठीक है। एंड इसका वार्मिंग इफेक्ट नियरली 28 टाइम ग्रेटर है कार्बन डाइऑक्साइड के ओवर 100 ईयर टाइम स्केल। यहाँ पर आप इसके अंदर आप देख भी पाओगे इस पिक्चर के अंदर कि अगर हम बात करते हैं तो CO2 का सबसे मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन है, फॉलोड बाय दूसरे नंबर पे आपका मीथेन। एमिशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे आपका लाइव स्टॉक एक मेजर एमिशंस को कॉज करता है। उसके अलावा ऑयल एंड गैस सेक्टर हो गया, लैंडफिल्स हो गया, आपका एग्रीकल्चर से भी काफ़ी आपको राइस वगैरह के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आप एग्रीकल्चर की बात करोगे ना तो लाइव स्टॉक राइस दोनों आ जाएंगे, तो सबसे बड़ा मीटर एक्चुअली में आपका एग्रीकल्चर ही बन जाएगा। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आपको यहाँ पे जानने चाहिए थे मीथेन के रिगार्डिंग भी और आपका जो मीथेन सेट है उसके रिगार्डिंग भी। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, that is Sangeet Natak Akademi awards या अकेडमी पुरस्कार। एक्चुअली अभी क्या हुआ है, हमारे प्रेसिडेंट जी के द्वारा संगीत नाटक अकेडमी को अवार्ड दिए गए हैं for the year 2022 and 2023 to 94 eminent artist. Actually मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो, जब हम बात करते हैं ना संगीत नाटक अकेडमी की, ये आती है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंतर्गत। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है जिसको 1953 के अंदर स्टैब्लिश किया गया था। अब आपके अलग अलग तरह के आपके आर्ट फॉर्म्स होते हैं, राइट। तो उन आर्ट फॉर्म्स के लिए जैसे डांस हो गया, ड्रामा हो गया, उन सभी चीज़ों को यहाँ पे टेकअप करता है। तो उनका प्रिजर्व करना, उनको प्रमोट करना, म्यूजिक, डांस, ड्रामा को, ये यहाँ पे संगीत नाटक अकेडमी का काम रहता है। अब यहाँ पर ना जब हम बात करते हैं तो इनके एक चेयरमैन होते हैं जिनको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा for a term of 5 years, and इसकी मैनेजमेंट देखता है कौन, जनरल काउंसिल। अब यहाँ पर आपको दो तरह के अवार्ड देखने को मिलते हैं। एक को तो बोलते हैं हम संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड, या फिर इसको आप संगीत नाटक आपका जो पुरस्कार होता है, ये नाम भी इसको बोल सकते हो, राइट। एक है यहाँ पे संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप या फिर अकेडमी रत्ना। तो दो तरह के आपको देखने को मिलते हैं, एक है संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप और एक है आपका संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड्स या पुरस्कार। तो जब मैं बात करता हूं अवार्ड्स की, तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे 1952 से हमें देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर क्या होता है, 1 लाख तक का आपको मनी, मतलब 1 लाख आपको अवार्ड मिलता है, plus at the same time ताम्रपत्र। ताम्रपत्र क्या होता है, बेसिकली एक तरह की इंस्क्रिप्शन होती है। क्या होती है सर? इंस्क्रिप्शन। जैसे कॉपर प्लेट के ऊपर आप हिस्ट्री में पढ़ते हो ना, कॉपर प्लेट्स के ऊपर इंस्क्रिप्शन करी जाती है, तो उस तरह की इंस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। उसके अलावा अंग वस्त्रम, अंग वस्त्रम क्या होता है, देखो जैसे एक शॉल टाइप नहीं होता, जैसे एक कपड़ा किसी को ऑनर देने के लिए पहनाया जाता है, तो वो जो शोल्डर क्लोथ होता है उसको अंग वस्त्र बोलते हैं। तो यहाँ पर ताम्रपत्र और अंग वस्त्र और 1 लाख का यहाँ पे अवार्ड मनी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आपके म्यूजिक, डांस, ड्रामा इन सभी सेक्टर्स के अंदर यहाँ पे देखा जाता है। जो बात हो रही है दूसरा अवार्ड या दूसरे फेलोशिप की बात कर लूँ तो ये फेलोशिप वाला क्या है, ये किसी को भी दिया जा सकता है इररिस्पेक्टिव ऑफ उनकी nationality, caste, creed, religion, race, sex, उनके लिए। यहाँ पर ना ये कुछ बहुत ही रेयर ऑनर होता है, मतलब वहां पर अगर आप नोटिस करोगे संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड या पुरस्कार, यहाँ पर 1 लाख तक का अवार्ड मनी था, यहाँ पर 3 लाख तक का होता है और यहाँ पर भी ताम्रपत्रम और अंग वस्त्रम दिया जाता है। अगर किसी ने बहुत ही कुछ एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन किया है अपनी आर्ट फॉर्म के अंदर, उनको यहाँ पर ये संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप यहाँ पे दी जाती है। ध्यान रखिएगा कि मैक्सिमम अवार्ड्स एक साल में 41 एंड फेलोशिप मैक्सिमम 40 ही दी जा सकती है। पर्सन की एज जो होनी चाहिए वो 35 से लेके 50 एज ग्रुप के बीच में आ, होनी चाहिए, राइट। एक्चुअली यहाँ पे इसको इस तरह से नोटिस करो कि no person below 50 and at least 35 years of age, इस तरह से आपको देखने को मिलता है। और साथ ही साथ अगर किसी पर्सन की डेथ हो चुकी है तो उसको ये अवार्ड नहीं दे दिया जा सकता। इसके अलावा अगर हम बात करें संगीत नाटक अकेडमी की, तो यहाँ पर 9 डांस फॉर्म्स के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएगा, जैसे भरतनाट्यम तमिलनाडु का, कथक आप जानते हो यूपी का आपको देखने को मिल जाता है नदर्न इंडिया के अंदर, कथकली केरला, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी आपका मणिपुर का, मोहिनीअट्टम केरला, ओडिसी उड़ीसा का, सत्रिया असम का है, एंड छाऊ डांस आपको देखने को मिल जाएगा जिसके अलग अलग फॉर्म्स हैं। फॉर एग्जाम्पल मयूरभंज जो छाऊ है उड़ीसा का, इसके अलावा आपका पुरुलिया छाऊ हो गया वेस्ट बंगाल का, सरायकेला छालू हो गया, छाऊ हो गया आपका झारखंड का। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आपको यहाँ पे जानने चाहिए थे। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is ASEAN forum meet के बारे में। देखो आसियान का ना अभी ऑस्ट्रेलिया के साथ काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट हुआ है, जिस वजह से इंडिया का जो इन्वेस्टमेंट है ना या फिर इंडिया के जो ट्रेड टाइज हैं उसके अंदर थोड़ी कमी देखने को मिल सकती है। आसियान के बारे में आप जानते होंगे यहाँ पे आपको टोटल 10 कंट्रीज देखने को मिलती हैं। देखो कुछ लोग बोलते हैं कि सर ईस्ट तिमोर भी एक कंट्री है, देखो अभी यहाँ पे इसका मेंबर नहीं बना ईस्ट तिमोर। ईस्ट तिमोर के लिए सभी राजी हो चुके हैं, पर उनके लिए एक, एक रास्ता बताया गया है कि ये ये चीज़ें आप करिए फिर आपको आसियान की मेंबरशिप आपको दे दी जाएगी, पर अभी के लिए East Timor is not a member. तो ये 10 मेंबर आप जानते होंगे, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam. तो ये कुछ आपको इनके बारे में चीज़ें पता होनी चाहिए, जो कि 10 नेशन आपको साउथ ईस्ट एशिया के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। इनका फॉर्मेशन 1867 के अंदर हुआ था आसियान का फॉर्मेशन। तो अपने आपस में कैसे कोलैबोरेशन बढ़ाना है, कोऑपरेशन करते हुए अलग-अलग इश्यूज के ऊपर साथ में मिलकर काम कर सकते हैं, ये आसियान का फोकस रहता है। एंड इस रीजन के लिए economic growth, culture development and आपस में पीस एंड स्टेबिलिटी मेंटेन करना, ये सारे इनके एम्स हमें देखने को मिल जाते हैं। इंडिया के लिए भी डेफिनेटली इंपॉर्टेंस है, क्योंकि इंडिया क्योंकि ये आसियान जो है this is the fourth largest trading partner of India. बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं, जैसे जेम्स हो गया, pharmaceuticals, electronic goods, jewellery and काफ़ी चीज़ें हम इंपोर्ट भी करते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक गुड्स ही हो गया, vegetable oils, news print, pearls, ये सब चीज़ें हम यहाँ पे से इंपोर्ट करते हैं। समय समय के साथ चाइना का इन्फ्लुएंस यहाँ पे बढ़ता रहा है एंड जिस वजह से रिलायंस थोड़ी जो है आपके आसियान कंट्रीज़ की वो चाइना के ऊपर इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें इंडिया और आपका आसियान है वो मैरीटाइम कॉपरेशन के अंदर भी फोकस करते हैं, इंडो पैसिफिक रीजन के लिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्वाड के अंदर भी देखो डायरेक्टली तो चार ही मेंबर्स हैं, पर कहीं ना कहीं धीरे धीरे कोशिश करी जा रही है कि शायद क्वाड के अंदर भी इनकी मेंबरशिप भी आने वाले समय में बढ़ सकती है। बाकी इकोनॉमिक ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हैं, जिस वजह से दोनों कंट्रीज को अपने आपस में बेनिफिट हुआ है। क्लियर? ठीक है, तो पहला आपका होमवर्क आज का रहेगा जी ट्वेंटी के मेंबर कंट्रीज के रिगार्डिंग। आप मुझे बताओगे कि कौन सी इनमें से ग्रुप है जो कि जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं। एक टॉपिक और देख लेते हैं, that is with regards to आपका रेड सी के रिगार्डिंग। देखो रेड सी के ऊपर पहले भी बहुत बार मैंने चर्चा करी है, लोकेशन तो आप जानते ही होंगे, आई एम श्योर इसकी बॉर्डरिंग कंट्रीज के बारे में हमने बहुत बार डिस्कस किया है। आपकी यमन हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया, आपका इजिप्ट हो गया, सूडान, अर्त्रिया आपका, इसके अलावा आपका जिबूती, ठीक है, राइट। तो ये छह कंट्रीज का बॉर्डर यहाँ पे रेड सी के साथ टच होता है। पर अभी सर हम डिस्कस क्यों कर रहे हैं? अभी हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि यूके की ना, यूके ओन्ड एक बल्क कैरियर थी, बेसिकली एक शिप थी रूबीमार, ठीक है, जिसके ऊपर बेलीज का झंडा था। ये वाली जो शिप है ना, इसको डुबा दिया गया है। किसके द्वारा? अरे यहाँ पे जो हाउथीज रिबल्स होते हैं उनके द्वारा ही। एंड बहुत सारे अब जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं उनका ये मानना है इससे कहीं ना कहीं बहुत बड़ा इन्वायरमेंटल रिस्क यहाँ पे इस रीजन के रिगार्डिंग पैदा हो चुका है। थोड़ा सा पहले रेड सी के बारे में और जान लेते हैं, फिर मैं आपको और बताता हूँ इसके बारे में। रेड सी का ना एक्चुअली जो कलर है वो थोड़ा सा रेडिश ब्राउन आपको देखने को मिल जाएगा। एक्चुअल में क्या है, यहाँ पर आपको एक साइनोबैक्टीरिया एल्गी आपको देखने को मिलती है जिसका नाम है ट्राइकोडेस्मियम इथेरियम, ठीक है ना। उस वजह से कहीं ना कहीं सीजनल ब्लूम्स की वजह से ये इसका कलर इस तरह से आपको कभी-कभी देखने को मिल जाता है। बाकी आप डेफिनेटली जानते होंगे यहाँ पर रेड सी आगे जाके आपका सुएज कैनाल हो गया एंड आगे जाके मेडिटेरियन सी को यहाँ पे कनेक्ट करता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे, अ, Bab el Mandeb strait and Gulf of Aden में आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे इंपॉर्टेंट हेरिटेज साइट्स हैं यहाँ पे, जैसे सुकोत्रा आर्किपेलागो हो गया, डुगना बे हो गया, सेंगानी अटॉल हो गया। ये कुछ point national natural heritage sites आपको देखने को मिल जाएंगी। जो Red Sea and Gulf of Aden का इकोसिस्टम है वहाँ पे अच्छी खासी आपको बायोडाइवर्सिटी देखने को मिल जाती है, अलग-अलग स्पीशीज देखने को मिल जाती हैं। एंड इवन यहाँ पे जो आपकी फिशेज हैं उनमें से पंद्रह परसेंट लगभग आपकी क्या है, एंडेमिक स्पीशीज हैं जो वहाँ पे हमें देखने को मिलती हैं। अच्छी बात यह है कि जो कोरल्स है ना यहाँ पे, उनकी काफ़ी अच्छी रेजिलियंस है। बहुत सारे अलग-अलग एरियाज के अंदर क्या होता है कि जब कोरल की ब्लीचिंग होती है उसके बाद उनकी डेथ हो जाती है, पर यहाँ पर ऐसा देखा गया कि कोरल्स के अंदर अच्छी खासी आपको रेजिलियंस की वजह से वो अपने आप को वापस रिकवर कर लेते हैं, ठीक है ना। तो हाउथी अटैक्स की वजह से ये सारे इश्यूज हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। पर ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे इन्वायरमेंट के पर्सपेक्टिव से भी हमें यहाँ पे सोचना इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। आज का होमवर्क दूसरा आपका ये रहेगा, क्योंकि अब हम बात कर ही रहे हैं इन सभी सीज की, तो कुछ और सीज क्या भाई आप ट्राई करना, इनकी बॉर्डरिंग कंट्रीज फाइंड करने की कोशिश करना। आई थिंक ऐसा क्वेश्चन मैंने पहले भी आपके साथ डिस्कस किया हुआ है, बट फिर भी आप डेफिनेटली इसको एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा एंड कॉमेंट्स में मुझे इसका आंसर आप डेफिनेटली बताइए। आज का होमवर्क क्या रहेगा? आज का होमवर्क आपका रहेगा ये क्वेश्चंस जिनका आंसर आप ट्रू और फॉल्स की मदद से मुझे नीचे कमेंट्स में बताओगे। दो क्वेश्चन मैं ऑलरेडी पूछ चुका हूँ, एक आपका रेड सी वाला क्वेश्चन था एंड दूसरा आपका होमवर्क था with regards to G twenty की जो मेंबर कंट्रीज हैं। कल जो आपने होमवर्क दिया था आपको उसका आंसर मैं आपको डिस्कस कर लेता हूँ। पहला है गंगेटिक रिवर डॉल्फिन के बारे में, तो ये कह रहा है आईयूसीएन स्टेटस का वल्नरेबल है, नहीं, इसका आईयूसीएन स्टेटस आपको एंडेंजर्ड देखने को मिलता है, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है। अंकुर वाट आपका जो टेम्पल है ये आपका थाईलैंड के अंदर नहीं, दिस इज इन कंबोडिया, तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी इनकरेक्ट हो जाएगी। शनन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की बात करें तो मणिपुर और असम के अंदर नहीं, ये पंजाब और हिमाचल के अंदर आपको देखने को मिलता है, तो थर्ड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है। इसके अलावा मैंने आपको जो होमवर्क दिया था, एक था animal welfare board of India, क्या ये एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर बना था? नहीं, हमारे पास ना एक prevention of cruelty to animals act है 1960 का, उसके अंतर्गत ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, तो फर्स्ट इज इनकरेक्ट। सेकंड की बात करें, एनटीसी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यस एनटीसीए बिल्कुल एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। तीसरे की बात करें, national Ganga river basin authority, ये कह रहा है कि प्राइम मिनिस्टर के द्वारा चेयर करा जाता है। देखो पहला नाम था ये एनजीआरबीए, अब तो ये नेशनल गंगा काउंसिल है जिसको आपका प्रधानमंत्री जी ही हेड करते हैं। तो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, पहला स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। दूसरा आपको मैंने होमवर्क पूछा था विद रिगार्ड्स टू बीटा, कि भैया ये बीटा क्या चीज होती है। देखो जब हम बात करते हैं ना फाइनेंस की, उसके अंदर बीटा अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं आपको एक आइडिया देता हूँ, मैं आपको समझाता हूँ। आप लोग ना इंडेक्स, मार्केट इंडेक्स समझते हो, ठीक है ना। जैसे आप लोग देखते हो यार कि हाँ आज सेंसेक्स एक परसेंट ऊपर गया या निफ्टी पाँच परसेंट नीचे गया, व्हाट एवर, ऐसा कुछ भी, तो ये होता है इंडेक्स, ठीक है ना। अब मान लो जस्ट टेक एन एग्जांपल कि मान लो मैं बोलता हूँ कि सर निफ्टी, निफ्टी आपका पाँच परसेंट ऊपर गया, ठीक है, और मैं आपके किसी एक्स वाई जी स्टॉक की बात कर लेता हूँ। मैं जैसे मैं बोलता हूँ कि यार रिलायंस या निफ्टी छोड़ो, आप सेंसेक्स लो, कुछ लोगों को हो सकता है निफ्टी ना पता हो। मैं बोलता हूँ कि सेंसेक्स आज पाँच परसेंट ऊपर गया और मैं बोलता हूँ कि रिलायंस आज आठ परसेंट ऊपर गया। आप समझ पा रहे हो कि जो मार्केट का इंडेक्स है उसके कंपैरिजन में कितना ऊपर गया। तो यहाँ पर इसका आंसर आएगा 1.6। 1.6 का मतलब क्या कि अगर सेंसेक्स एक यूनिट ऊपर जाता है तो रिलायंस कितना ऊपर जाएगा, 1.6। इससे ना हमें पता लगता रहता है कि यार मार्केट के हिसाब से, जो मार्केट इंडेक्स है उसके हिसाब से आपकी जो कंपनी है कितनी ज़्यादा चेंजेस है, कितना ज़्यादा वोलेटिलिटी होती है उसके अंदर। कहने का मतलब क्या, अगर मान लो किसी का बीटा पाँच है, इसका मतलब पता क्या होगा, इसका मतलब है कि बाकी कंपनीज अगर दस परसेंट ऊपर जा रही हैं तो भाई साहब ये पचास परसेंट ऊपर जा रही है। Do you get the point? तो इसमें बहुत ज़्यादा रिस्कीनेस हो जाती है। ऑन द अदर हैंड अगर मान लो उसका बीटा काफ़ी कम होता है, मान लो पॉइंट फाइव होता है, इसका अर्थ क्या होगा कि बाकी कंपनीज दस परसेंट ऊपर या दस परसेंट नीचे जा रही हैं, ये सिर्फ पाँच परसेंट ही ऊपर या नीचे जा रही है। तो इस तरह से आपका बीटा क्या बताता है, ये फ्लक्चुएशंस बताता है एक स्टॉक का to the changes in overall stock market. तो ये बात आपकी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगी। आई होप आपको बीटा का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। दोस्तों अगर आपको आज की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW OnlyIAS Official पर जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। तो दोस्तों keep working hard, thank you very much for the discussion.